बिहार में मिला एक ऐसे दुर्लभ प्रजाति का सांप जिसके बारे में आप शायद ही जानते होंगे। इसके दांत जो होते हैं वो छुरी के समान घुमावदार होते हैं और इसी वजह से इस सांप का नाम है लाल मूंगा कुकरी। आमतौर पे यह भारत में पाया और देखा नहीं जाता, लेकिन यह बिहार में देखने को मिला है और उसके बाद फिर से एक बार जो वैज्ञानिक है वो ये सोचने पे मजबूर हो गए हैं कि आखिरकार ये जीव जंतु बिहार में आ कहां से रहे हैं। आपको सब कुछ बताऊंगा मैं, लेकिन उससे पहले मेरा परिचय जान लीजिए। मेरा नाम है रजत और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। आप देख लीजिए, ये है वो सांप। इस सांप का नाम है लाल मूंगा कुकरी सांप। आप देख लीजिए, इसको रेस्क्यू किया गया है और रेस्क्यू कहां से किया गया है तो Valmiki Tiger Reserve बिहार से। एक ही रिजर्व है बिहार में, Valmiki Tiger Reserve, और इसी में आजकल भिन्न भिन्न प्रकार के जीव जंतु पाए जाते हैं। कभी 35 किलो का कछुआ पाया जाता है जिसका वजन लगातार बढ़ते रहता है, तो कभी-कभी ऐसे उड़ने वाले सांप पाए जाते हैं जिसको देख के वैज्ञानिक हैरान हो जाते हैं और उनको पहली बार ऐसा सांप देखने को मिलता है। तो अब मिल गया है लाल मूंगा कुकरी। देख रहे हैं आप इस सांप को, यही वो सांप है। आमतौर पे ये सांप भारत में पाया नहीं जाता, लेकिन इसे बिहार के Valmiki Tiger Reserve से रेस्क्यू किया गया है। इस सांप के बारे में जो वैज्ञानिक हैं वो बता रहे हैं कि इस सांप का जो प्रजाति है वो बिहार में कम देखने को मिलता है। पहली बार उत्तर प्रदेश में 1938 में देखने को मिला था और उसके बाद छह महीने पहले Valmiki Tiger Reserve में भी इसे देखा गया था, लेकिन पहली बार इसको रेस्क्यू किया गया। इसके दांत जो होते हैं वो छुरी की तरह तेज होते हैं। कुकरी जो वर्ड है वो नेपाली जो गोरखा अपना छुरी यूज करते हैं उसे कुकरी कहा जाता है, जो ऐसे घुमा हुआ होता है, घुमावदार होता है, और ऐसे ही इसके दांत होते हैं। इसके दांत काफी भयंकर होते हैं, बाइट बहुत तेजी से करता है और इतना तेजी से बाइट करता है कि लोग घबरा जाते हैं, हैरान हो जाते हैं, परेशान हो जाते हैं। इसके काटने से दर्द भी बहुत तेज होता है क्योंकि इसके दांत जो हैं वो आप समझ जाइए कि राक्षसों की तरह दांत बड़े-बड़े होते हैं और इसी वजह से इस सांप से लोग बचना पसंद करते हैं। ये सांप आमतौर पे बिहार में पाया नहीं जाता, लेकिन बिहार में जब से इस सांप को वैज्ञानिकों ने देखा है, इसको खोजा है, तब से इसके ऊपर जो है वो रिसर्च कर रहे हैं कि आखिरकार बिहार में इतने जीव जंतु आ कहां से रहे हैं। कुछ लोगों का मान्यता है कि भाई जिस तरीके से बिहार में बाढ़ आई है और खासकर नेपाल से बाढ़ आई है, वहीं से ये सांप जो है वो Valmiki Tiger Reserve में पहुंच रहे हैं। वजह यह है कि जो Valmiki Tiger Reserve है वो नेपाल और बिहार के सीमा पे ही बना हुआ ये एक टाइगर रिजर्व है। यहाँ पे बाघों को जो है वो सुरक्षा प्रदान की जाती है। बाघ यहाँ के विशेष तौर पे जीव हैं जो जिनको बचाने के लिए ये अभ्यारण्य शुरू किया गया, टाइगर रिजर्व बनाया गया। तो इससे आप समझ सकते हैं कि ये यहाँ पे Valmiki Tiger Reserve में अब कई ऐसे रहस्यमयी जीव जंतु निकल रहे हैं जिसकी परिकल्पना भी लोगों ने नहीं किया था। और अब देख लीजिए ये सांप निकला है। हालांकि वैज्ञानिक इसके बारे में बता रहे हैं कि ये जहरीला तो नहीं है, लेकिन लोग इसे देख के घबरा जरूर जाते हैं।
पहला कारण है कि इसका रंग मूंगे के समान, आपने देखा होगा एक मूंगा रत्न है जो आप लोग कभी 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 अंगूठी में धारण करते होंगे, कई लोग माला बना के पहनते हैं, उसी के समान इसका रंग होता है। और साथ ही साथ इसकी दांत की अगर बात की जाए तो इसके दांत जो है वो काफी घुमावदार होते हैं, घुमावदार होते हैं इस तरीके से, और इसी वजह से लाल मूंगा कुकड़ी इसको कहा जाता है, क्योंकि दांत बड़े इसके खतरनाक होते हैं। जब ये बाइट करता है तो लोग डर जाते हैं, लेकिन वैज्ञानिक बताते हैं कि ये जहरीला नहीं होता, इसमें कोई जहर नहीं पाया जाता, लेकिन इसकी चर्चा खूब तेज हो गई है। ये काफी यूनिक है, इसकी प्रजाति काफी दुर्लभ है, लेकिन बिहार में ऐसे प्रजाति के सांप जो है वो लगातार आने शुरू हो गए हैं। बिहार में जीव जंतुओं का एक, एक तरीके से कहा जाए तो कई ऐसे रहस्यमयी जीव जंतु निकल रहे हैं जिससे लोग परेशान हैं। बिहार में एकमात्र रिजर्व जो है वो टाइगर रिजर्व है वाल्मीकि नगर का, और वहां पे ऐसे ऐसे प्रजाति को देखा जा रहा है जो आज से पहले नहीं देखा गया था। लोग इसके पीछे की कहानी जानना चाहते हैं, वैज्ञानिक भी चाहते हैं कि आखिरकार ये जो जीव हैं वो अचानक से कहां से आने लगे बिहार में। इसके ऊपर शोध और खोज अभी भी चल रही है, लेकिन अभी अगर देख लिया जाए तो इससे पहले एक उड़ने वाला सांप निकला था, उसके बारे में भी मैंने आपको बताया था, कई जहरीले सांपों के बारे में बताया था। तक्षक नाग भी इसी Valmiki Tiger Reserve में देखने को मिला था। एक कछुआ निकला हुआ था जिसका वजन लगभग 35 किलो था और वो उसका वजन जो है वो लगातार बढ़ते रहता है। वैसे तौर पे वो समुद्री कछुआ है, लेकिन वो भी बिहार में पाया गया था। तो जिस तरीके से बिहार में लगातार ऐसे ऐसे जीव निकल रहे हैं, उससे वैज्ञानिक भी पर-, परेशान हैं, हैरान हैं, वो भी इसके ऊपर शोध करते हुए नजर आ रहे हैं। बाकी लाल मूंगा कुकरी के बारे में आप क्या जानते हैं? आपके यहाँ इसको अपने भाषा में क्या कहा जाता है? क्या आपने इस सांप को कभी देखा है, इस तरीके के सांप को? तो कमेंट करके अपना विचार हम तक जरूर पहुंचा सकते हैं। बाकी आप देख रहे हैं जनता जंक्शन और मेरा नाम रजत है।